बालक यीशु की आगमन यात्रा का बीसवां दिन। प्यारे मित्रों, बालक यीशु के आगमन यात्रा के बीस दिन बीत चुके हैं। मेरे साथ इस यात्रा में लगे सभी को बालक यीशु अनुग्रहित करे। आज हम अपने मनन चिंतन के लिए लेते हैं बालक यीशु के जन्म से जुड़े हुए सभी घटनाओं, व्यक्तियों और प्रतीकों। आसमान में उदित तारे बीते 2000 साल के पहले हम सबके लिए, हमारे पूर्वजों के लिए एक वरदान था। आज यह तारा सबों के लिए अंधेरे में प्रकाश की तरह है। जीवन के अंधेरे में रहने वालों के लिए, मृत्यु के किवाड़ में रहने वालों के लिए प्रकाश की तरह यह तारा उदित हुआ है। जब बालक यीशु चरणी में जन्मा, उसी वक्त यह तारा आसमान में उदित होकर ज्ञानियों को बालक के दर्शन पाने का रास्ता दिखाया। यह तारा अनेकों को जीवन दिया, मानवों के हृदय में तरंगों की तरह बहता रहा। 2000 से अधिक साल बीतने पर भी यह तारा हमारे रक्षा का दूत बनकर आज भी मानवों के हृदय में मौजूद है। यह तारा कठिन गर्मियों में छाया का कारण बनता है। यह तारा हमें घने अंधेरे से बचाते हैं, निराशा में आशा प्रदान करता है और यह तारा अपने दुखों में सहारा बन जाते हैं। प्यारे प्रेमियों, आज का जमाना सुपरस्टार का जमाना है। एक स्टार बनने के लिए एक दूसरे से कंपटीशन करते हैं। कई लोग किसी ना किसी काम करते हुए जन हृदयों में प्रमुख स्थान पाकर स्टार बनना चाहते हैं। एक दिन एक छोटा बालक अपने पप्पा के लिए एक बर्थडे कार्ड बना रहे थे। उनमें जो लिखा था वो सारा कुछ मैंने पढ़ लिया। You are very sweet, you are my everything. प्रिय मित्रों, उनके मन में यह विचार पक्के थे कि उनके पापा मम्मी उनके जीवन में सब कुछ है। हमें पता है कि सबके हृदय में सुपरस्टार बनने के लिए नहीं कर सकेगा, लेकिन चरणी में जन्मा बालक यीशु मुझसे और आपसे भी यह पूछते हैं कि किसी एक व्यक्ति के जीवन में तारा बनकर, उनके जीवन में आसरा बनकर, दयालु बनकर रहने का कारण बना है या नहीं? और कितने लोगों को मुझे देखकर यह कहने का अवसर दिया कि तुम मेरे जीवन में एक राह बन गया, सोचना है इस बातों पर। इसलिए मेरे मित्रों, मेरे घर में, मेरे समूह में, मेरे समाज में, मेरे प्रेरितारी कार्यों में गरीबों को आसरा बनकर, दुखियों के लिए सहारा बनकर, निराश लोगों के लिए आशा का किरण बनकर, अंधकार में प्रकाश बनकर एक सुपर तारा बनने के लिए चरणे में जन्मे बालक यीशु आशीर्वाद प्रदान करें। आमीन।